तो welcome back बच्चा लोग। तो आज आपको पता ही होगा कि हम टॉपिक पढ़ेंगे पोटेंशियल ड्यू टू dipole के कारण। बड़ा ही मजेदार और इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इसके बारे में अच्छी अच्छी बातें भी जानने को मिलेंगी आपको। और इसकी खास बात यह है कि इसको कैसे टैकल करना है, कई बुक्स में अलग-अलग तरीके से बताया गया है। हम इसको थोड़ा सा अलग वे में देखेंगे जिससे आपके न्यूमेरिकल्स बन सके, क्वेश्चंस बन सके, और उसको आप किसी स्टेट बोर्ड में या cbse बोर्ड में लिख के आएंगे तो भी गलत नहीं होगा, वो एग्जैक्टली होता है ऐसे ही होता है। तो कुछ कैसे उसको कंसर्न करना वो, इससे पहले जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारा कंटेंट सारा मटेरियल वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। और चैनल को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा ताकि उन बच्चों तक, उन लोगों तक ये बात पहुंच सके जिनको एक एक्चुअल में जरूरत है। और सारा मटेरियल कोचिंग लेवल का है, ये गारंटीड बात है। और न्यूमेरिकल भी जो करवाऊंगा सारे ऐसे ही करवाऊंगा जो सैंपल, आपको गुमराह नहीं करूंगा, अंधेरे में नहीं रखूंगा, आपको रियलिटी बताऊंगा कि this is the reality और ये आप कर रहे हैं, किस दुनिया में आप जा रहे हैं और किस गलत डायरेक्शन में आप जा रहे हैं, सारी बातें आपको बताई जाएंगी। खैर चलिए हम बात करते हैं पोटेंशियल की, और पोटेंशियल ड्यू टू dipole हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले पोटेंशियल ड्यू टू dipole अगर हमें फाइंड आउट करना है तो इससे पहले मुझे एक छोटी सी बात जो है वो करनी होगी। वो क्या है कि सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि dipole क्या होता है। तो dipole का जो मेन है, मैंने पहले से आपको जो बता दिया गया था कि when two equal and opposite charge are separated by some distance, that is the two equal and opposite charge. Suppose कीजिए कि that is the minus Q and that is the plus Q, ठीक है, और दो both are separated by some distance and that distance is 2L, that distance is 2L and that is the mid center of these two, ठीक है। तो when two equal and opposite charge are separated by some distance is known as dipole. और ये पहले dipole की वीडियो भी आपको मिलेगा, लेक्चर वो आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट के अंदर, कंप्लीट प्लेलिस्ट अपनी उसके अंदर मिल जाएगा, वहां से जाके देखिए। अब देखिए हम बात करते हैं, हमने क्या लिया है, dipole को फाइंड आउट करना है। अब जैसे पोटेंशियल को फाइंड आउट करना है, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड को फाइंड आउट किया था, एक एक्सिस पे किया था, एक इक्वेटोरियल के ऊपर हमने किया, एक एट एनी पॉइंट पे किया, तो तीन अलग-अलग हमने उसके डेरिवेशन किए थे। एक क्या होता कि एक मेथड होता कि तीनों को सिमिलर मैनर में, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड को फाइंड आउट किया, एक बार एक्सिस पे फाइंड आउट करो, एक बार इक्वेटोरियल पे, एक बार एट एनी पॉइंट पे, ऐसा ही होता है। और कई में हम क्या करते हैं, इसको डायरेक्टली सोल्व कर लेते हैं। अब देखिए डायरेक्टली कैसे सोल्व करेंगे। सपोज कर लीजिए कि हमने एक पॉइंट मान लिया, that is not an equator and not an axis, this is the point, इसको हमने मान लिया, ठीक है। और ये मिड पॉइंट से मैंने मान लिया कि ये आर डिस्टेंस के ऊपर है, मिड पॉइंट से इसकी डिस्टेंस भी हमने बोल दी कि that is the R distance. अब इस पॉइंट से जो माइनस क्या वाला चार्ज है, इससे भी कुछ डिस्टेंस के ऊपर होगा, that is this distance. Similarly इस पॉइंट से भी कुछ डिस्टेंस के ऊपर होगा, that is this distance. अगर मैं इस एंगल को थीटा कह दूं तो that remaining angle is 180 minus theta, 180 minus theta के बराबर होगा। You know very well कि अगर मैं इसको थीटा कहता हूं तो ये 180 माइनस थीटा बनेगा, ठीक है।
That is 180 minus theta, this is the angle. अब इस डिस्टेंस को मैं क्या बोल देता हूं कि जी R1 distance है, इस डिस्टेंस को बोल देता हूं R2 distance and that point is P point, ठीक है। और ये माइनस क्यू चार्ज, वो प्लस क्यू चार्ज। अब खास बात यह है कि पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी तो है नहीं, और स्केलर क्वांटिटी कैसे ऐड होती है? Directly, that is total potential is equal to my V1 potential plus V2 potential. अब सपोज कर लिए V1 potential is due to minus Q charge and V2 potential is due to plus Q charge, that is the value of V1 is equal to my K into minus Q divided by my R1, ठीक है। तो that comes out to be a minus K into Q divided by my R1. Similarly V2 is equal to my K into my Q divided by my R2. This is the simplest way. ये बोथ थिंग आ गई जो आपको सिंपली दिखाई दे रही होंगी, that is the V2. अब टोटल पोटेंशियल की बात करेंगे, that is the total potential. What is the value of V1? V1 is equal to my K into Q divided by my R1 plus V2 is K into Q divided by my R2. अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें, it comes out to be a K into Q, दोनों जगह से कॉमन। अब आ-, आगे हमने ले लिया R2 और पीछे हमने ले लिया R1 को, क्योंकि R1 किसका था? नेगेटिव का, और R2 किसका था? पॉजिटिव का। तो इस प्रकार इस पोटेंशियल की वैल्यू को हमने फाइंड आउट कर लिया। अब देखिए बड़ा सिंपल लग रहा होगा कि ये तो हो गया सर, पर इसमें एक थोड़ी सी बात है, जब आपको ये लगेगा कि नहीं कि फिजिक्स खत्म होने को है, तब एक नई चीज निकल के आएगी। और वो नई चीज क्या है कि अब हमें इस R2 और R1 की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, R2 और R1 की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, ये चैलेंजिंग पार्ट होगा हमारा, ठीक है। अब इस चैलेंजिंग पार्ट के लिए मैं आपको बता दूं, देखिए मैं क्या करता हूं, इस पार्ट को उठा लेता हूं, इस डायग्राम की बहुत जरूरत पड़ने वाली है आप सबको, तो हम इसको उठा के थोड़ा नीचे ले लेते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब पोटेंशियल की वैल्यू फाइनली हमने इतनी फाइंड आउट कर ली थी, आपको दिखाई दे रही होगी। अब देखिए बच्चा पार्टी क्या होगा। स्टूडेंट्स बड़ा ही सिंपल सी बात है, अ, आपको मैं अंधेरे में नहीं लेके जाना चाहता, जो फैक्ट है वो फैक्ट ही बताऊंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि आप ये कर लोगे तो ये हो जाएगा, ये कर लोगे तो ये हो जाएगा, नहीं। पहली बात तो है मेहनत और दूसरा है स्मार्ट वर्क। इन दो तरीकों से आप, अ, उस लक्ष्य को जिसके लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो उसको पा सकते हो, और ये गारंटी है पा लोगे। बस confidence plus hard work plus smart work, ये तीनों चीजें आपके पास होनी चाहिए। You can do anything, आप कुछ भी कर सकते हो, उसके लिए आपको ज्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अब देखिए सबसे पहले मुझे इस R1 को फाइंड आउट करना है। R1 के लिए हमें क्या लगाना पड़ेगा, लॉ ऑफ कोसाइन। अब मैं बात करूं तो यहां से यहां तक की distance L and that is distance from this and this is L, क्योंकि टोटल 2L थी, तो that is the R1। R1 के ऊपर लॉ ऑफ कोसाइन लगाऊंगा तो R1 किसके बराबर हो जाएगा, R square plus L square.
R square plus L square plus two R L cos theta, ठीक है। जब इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो लॉ ऑफ कोसाइन में इस एंगल को लेंगे, that is the cos theta. अब देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर स्क्वायर कॉमन नहीं है भैया, धक्के से कॉमन ले रहे हैं, धक्के से कॉमन लेंगे, देखिए क्या होगा, R one is equal to मैं धक्के से कॉमन ले लिया और पूरे के ऊपर क्या है, इसको स्क्वायर ही लगा दो, आर वन स्क्वायर, बाद में रूट ले लेंगे। धक्के से कॉमन किसको ले लिया, आर स्क्वायर को, तो यहाँ पे कितना बचा, one plus L square divided by में आर स्क्वायर, पहले भी सिखा रखा धक्के से कॉमन लेना, यहाँ पे इसको धक्के से लिया तो इसके बटे में भी आ जाएगा और इसके डिवाइडेड बाय में आ जाएगा, that is the R square, टिंग टोंग, that is cos theta. अब इस एक आर से R cancel out, we have that is the R one का square is equal to R का स्क्वायर। सो सिंपल, बिल्कुल सिंपल ही बातें चल रही हैं, कुछ भी नहीं है, देखिए जस्ट मैथमेटिक्स है। अब अंदर क्या बचा, one plus L square divided by R square, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या बचेगा, that is two L divided by मैं आर इंटू कोस थीटा, ये बात आ गई। अब एक बात सोचिए, अगर ये आर डिस्टेंस, ये वाली आर डिस्टेंस बहुत बड़ी है किसके कंपैरिजन में, एल के कंपैरिजन में, that is R square is greater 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 than L square, जैसे हम सोल dipole का केस लेते थे, तो होगा क्या, ये बहुत बड़ी हो गई, जो उसका डिनोमिनेटर है, डिवाइडिंग पार्ट बहुत बड़ा हो गया है, तो हम इसको नेग्लेक्ट कर देंगे, तो आर वन का square comes out to be R का स्क्वायर इंटू वन प्लस में टू एल डिवाइडेड बाय में आर इंटू कोस थीटा, ये हो जाएगा। दैट इज, अब मैं यहां पे निकालता हूं आर वन की value, that is the R, क्योंकि इसका अंडर रूट आएगा तो स्क्वायर खत्म हो जाएगा, that is one plus two L divided by में आर इंटू में cos theta into whole power one by two, ठीक है। ये किसके लिए आ गया हमारे पास, आर वन के लिए आ गया। अब हमें क्या करना है, are to की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, उसी ट्रायंगल में are to की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो similarly R into one plus, क्योंकि ट्रायंगल तो सेम है, टू एल डिवाइडेड बाय are into में कोस, एंगल कितना हो जाएगा 180 माइनस थीटा, ये एंगल हो जाएगा क्योंकि इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो 180 माइनस थीटा हो जाएगा। नाउ are to, बाकी सारा काम सेम, बस एंगल चेंज हुआ है, cos 180 minus theta is equal to में इसके ऊपर पावर कितनी, one by two, so R into one, अब cos 180 minus theta minus cos theta, cos 180 minus theta minus cos theta, तो minus sign two L divided by में R into cos theta and whole power one by two. That is the, that is R1 is equal to my R into this is the value 1 two 1 plus 2L by R cos theta power 1 by 2 और यहाँ पे 1 माइनस। इन दोनों की वैल्यू क्या करेंगे हम, इन दोनों की वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, तो पुट कीजिए, नेक्स्ट पेज ले लेते हैं हम। तो देखिए क्या होगा, that is the potential is equal to में k into Q को ले रखा common, that is 1 upon में R2, and what is the value of R2, this is the R2, ये लेना था ना हमें, देखो R2 और यहाँ पे R1, तो वन आर इंटू देखिए क्या लिखेंगे, R into one minus two L divided by में R cos theta whole power one by two, ठीक है। माइनस साइन के साथ one upon R into one plus, या माइनस था तो आर वन के लिए प्लस आ जाएगा, two R into cos theta, ठीक है। अब देखिए आर और आर दोनों जगह से कॉमन आ रहा है, तो that is the potential into में के क्यू डिवाइडेड बाय में आर, ये तो हमने ले लिया बाहर, ठीक है। अंदर क्या बचा अब, अंदर बचा one upon one minus two L divided by में आर, इसकी पावर वन बाय टू भी लिखना है, two by R into cos theta power one by two minus one upon one plus two L by में आर इंटू कोस थीटा और होल पावर वन बाय टू। ये बात है अच्छी। अब क्या है कि ऐसे इक्वेशन का सॉल्यूशन तो हम क्या ही करें, एक मन करता है कि इसको ऐसे ही छोड़ दूं, आगे कुछ कराऊं ही ना, ऐसा मन कर रहा है, बट ऐसे भी नहीं छोड़ सकते हैं। ऐसे नहीं छोड़ सकते तो करें क्या इसका, इसका हमें ऐसा करना पड़ेगा कि इसको हम बाइनोमियली एक्सपेंड कर देते हैं। और कैसे करेंगे देखिए, मैं अगर इसको ऊपर लेके जाऊं, देखिए के इंटू में क्यू डिवाइडेड बाय आर, ये अंदर है, अब ये जाएगा ऊपर, तो that is one minus two L divided by में आर इंटू कोस थीटा, और इसकी पावर कितनी हो जाएगी माइनस वन बाई टू, क्योंकि बाहर प्लस की थी तो अंदर जाके किसकी हो जाएगी minus one by two, that is minus one by two. Minus sign के साथ इसकी लेंगे, that is one plus two L divided by में R into cos theta and whole power कितनी हो जाएगी भाई माइनस वन बाई टू के बराबर। अब क्या होता है कि जब बाइनोमियल एक्सपेंशन की बात करते हैं तो कुछ फार्मूला ऐसा होता है one plus x power n, that comes out to one plus n into x, ऐसे हो जाता है। अगर ये माइनस एन होता तो यहाँ पे माइनस एन एक्स हो जाता, प्लस एन है तो प्लस एन एक्स हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए करते हैं भाई simplify, that is the simplest one, बिल्कुल छोटी छोटी बातें हैं, ज्यादा बड़ी बातें नहीं है। That is the potential is equal to my K Q divided by my R. अब इसको एक्सपेंड करेंगे, that is minus one by two आगे, दैट इज वन माइनस, अब माइनस वन बाई टू आगे, sorry one minus minus one by two आगे इंटू में टू एल डिवाइडेड बाय में आर इंटू कोस थीटा। अब इस माइनस को अंदर लेके जाएंगे, देखिए क्या होगा, माइनस इसको अभी यहीं पे रखो, प्लस प्लस के साथ कितना माइनस वन बाई टू, देखिए वन प्लस इसका बाइनोमियल एक्सपेंशन आगे आ जाएगा, that is minus one by two ठीक है, इंटू टू एल बाय में आर इंटू कोस थीटा, ये हो जाएगा। अब देखिए क्या होगा, that is V is equal to my K Q divided by R. Next is, अब ये क्या हो जाएगा, वन माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस, इस टू से two cancel, that is L by my R into cos theta. अब ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस वन, अब इस टू से टू फिर कैंसिल, और ये माइनस था एक माइनस ये तो किसका हो जाएगा, प्लस का, दैट इज एल बाय my R into cos theta. अब ये माइनस वन ये plus one cancel out, that is the potential comes out to be a K into Q divided by my R, L by R cos theta plus L by R cos theta, that is two L by my R into cos theta. And you know very well Q into two L, Q into two L मिलके क्या बनाता है, dipole मोमेंट पी। अब ये कहोगे कि सर इसको लेना क्यों जरूरी, क्योंकि आपके टॉपिक का नाम देखे, टॉपिक का नाम क्या है, टॉपिक का नाम है पोटेंशियल ड्यू टू dipole, तो dipole की टर्म तो इसमें इंक्लूड ही होनी थी, तो रीजन तो अगला खुद ही दे रहा, तो that is V is equal to my K और Q into two L का बना दिया P into cos theta divided by my R का square. This is the potential. अब एक खास बात आपको दिखाई दे रही होगी कि जब हमने dipole फाइंड आउट किया, जब हमने एक चार्ज लिया था, एक पॉइंट चार्ज, और उसके कारण पोटेंशियल निकाला, तो पोटेंशियल की वैल्यू आई थी के क्यू डिवाइडेड बाय my R एक चार्ज के लिए। जब हमने dipole ले लिया तो पोटेंशियल इनवर्सली टू किसके आ गया, आर स्क्वायर के। यहां पे तो सिंगल पावर पे डिपेंड कर रहा था और यहां पे डबल पावर पे डिपेंड कर रहा है। किस केस में बता रहा हूं मैं, जब ये पॉइंट चार्ज था, केवल एक ही चार्ज के कारण पोटेंशियल निकाला, और यहां पे किसके कारण निकाला, dipole के कारण पोटेंशियल निकाला। तो दोनों बातों में फर्क समझ लीजिए। कई बार क्या होता है कि NEET के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि हमारे पास एक dipole है और उस dipole के अंदर हमारी जो पावर है उसके पोटेंशियल किसके ऊपर डिपेंड करेगा, रेडियस के या डिस्टेंस बिटवीन देम के, तो उसमें क्या करेगा, स्क्वायर के ऊपर डिपेंड करेगा dipole में। अगर यहीं पे क्वाड्रपोल हो जाता तो ये आर पावर थ्री हो जाता, आर पावर फोर नहीं थ्री हो जाता। तो ये बात याद रखें, तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। अब देखिए, अब इसके स्पेशल केस लेते हैं। हमारे पास ये पोटेंशियल की वैल्यू आ गई, सिंपल सी बात है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब हम इसके केस देखेंगे। देखिए V is equal to मैं K into P into cos theta divided by में क्या हो गया, R का स्क्वायर, ठीक है। अब एक बात समझिए, अभी अभी हमने एक बात बनाई थी और वो बात क्या थी, ये हमने क्या लिया था, minus Q charge, that is the plus Q charge, और हमने एक पॉइंट मिड से उठा के कुछ यहां पे मान लिया था, ठीक है। And that is the sum distance from this to this and similarly from this to this, ठीक है। अब इस एंगल को मैंने क्या माना था, theta, and that is the direction of dipole is minus Q to plus Q. You all very know कि P is minus Q to plus Q. अभी क्या कह रहा है, इसमें एक स्पेशल केस बन जाए, स्पेशल केस, और स्पेशल केस क्या होगा, पहला if theta is zero, That is theta is zero degree. Theta zero कब होगा? जब मैं इस पी पॉइंट को उठा के, ये एंगल थीटा था, जब इस पी पॉइंट को उठा के मैं यहां पे ले आऊं, इस पी पॉइंट को उठाया और यहां पे ले आया, तो थीटा क्या हो जाएगा? जीरो। और आपको दिखाई दे रहा है ये पॉइंट किसका काम कर रहा है? एक्सिस का काम कर रहा है। दो बातें यहां पे मैं समझा रहा हूं, जब इस पी पॉइंट को यहां पे उठा के लेके आऊंगा तो थीटा जीरो होगा, और थीटा जीरो होते ही ये dipole का कौन सा होता है? एक्सिस वाला पॉइंट। तो जब थीटा जीरो होता है तो कौन सा केस आ जाता है? एक्सिस केस आ जाता है भाई। कौन सा केस आ जाता है? एक्सिस का केस आ जाता है, ठीक है। That is case for axis, axis का केस आ गया। अब एक्सिस के ऊपर कितना होगा? V is equal to मैं K into मैं P and that is cos zero degree divided by मैं R का square, that is K into P divided by R square, that is the potential due to dipole at axis. तो V at axis, axis के ऊपर कितना होता है? That is the KP by R square. और एक्सिस के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था, वो कितना आया था? Electric field that is the K into P divided by में आर क्यूब किया। ये डिफरेंस था दोनों में। वो KP by R cube, R cube के ऊपर डिपेंड कर रहा था और ये किसके? आर स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा, दोनों में ये डिफरेंस है, ठीक है। देखिए अब हम बात करते हैं सेकंड केस। सेकंड केस ले लिया, if theta is 90 degree, theta is 90, और थीटा 90 कब होगा? जब मैं इस पॉइंट को उठा के बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर ले आऊंगा, यहां पे ले आऊंगा इस पॉइंट को उठा के, तो थीटा कितना होगा? 90। और वो कौन सा केस बनेगा? इक्विटोरियल का, इक्विटोरियल। तो केस बन जाएगा इक्वेट, उसका बाइसेक्टर या इक्विटोरियल का, इक्विटोरियल केस हो जाएगा, ठीक है। तो that is potential is equal to मैं के इंटू मैं P into cos 90 degree divided by मैं आर का स्क्वायर। कोस 90 की वैल्यू जीरो, तो पोटेंशियल इक्वेटर के ऊपर कितना होता है? Zero, but electric field zero नहीं होता, यहाँ पे टू भी था भाई। इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वेटर पे कितना होता है? That is K P divided by मैं आर क्यूब, ठीक है, ये होता है। बट ये क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। कौन? पोटेंशियल, ठीक है। क्यों पोटेंशियल जीरो हो रहा है उसका रीजन भी बता देता हूं मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में। सपोज कीजिए आपने ले लिया that is the minus Q and that is plus Q, और आप ले रहे हो इक्वेटर का केस, मिड से उठाया इक्वेटर का केस ले लिया 90 डिग्री पे, ठीक है। अब की बार जो पी पॉइंट है यहां पे है। अब देखिए यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी है? एल है, तो यहां से यहां तक की भी कितनी होगी? एल होगी। ये डिस्टेंस भी कितनी है? आर के बराबर है। अब हमने दो पॉइंट माने, दो पॉइंट का मतलब क्या हुआ? एक ये हो जाएगा तो दूसरा ये हो जाएगा। अब एक इसके कारण potential that is the V one, एक इसके कारण potential that is the V two. और अब की बार जो डिस्टेंस है, ये वाली डिस्टेंस है that is R square plus L square under the root. इस प्रकार ये डिस्टेंस भी R square plus L square divided by under the root. तो इसका, इसके कारण potential minus K Q by R square plus L square under the root, और उसके कारण plus K Q by R square plus L square under the root. अब ये दोनों डिस्टेंसेस सेम होगी जैसे ही एंगल परपेंडिकुलर होगा, तो टोटल पोटेंशियल कितना हो गया? जीरो के बराबर। जब हम एनी पॉइंट का केस उठा रहे थे इससे पहले, ये एनी पॉइंट का केस देखिए, इस एनी पॉइंट में ये डिस्टेंस अलग है और ये डिस्टेंस अलग है, बट जब परपेंडिकुलर हो जाता है तो दोनों डिस्टेंस क्या हो जाती है, सेम हो जाती है, इसलिए वो सेम था। तो आपको इक्वेटर का केस लेना हो तो इक्वेटर के ऊपर कितनी, जीरो, और एक्सिस के ऊपर कितना हो जाएगा, that is the K P by R square. और एट एनी पॉइंट की बात करें, एनी पॉइंट, तो that is the K into P into cos theta divided by में आर स्क्वायर। ये तीनों बातें हो जाएँगी। तो ऐसे आपको इसको सोल्व करना था। अब ये होने के बाद एक छोटा सा टॉपिक और है, वो क्या है हम बता दूँ, potential due to a ring, potential at axis of a ring, axis of a ring देते हैं, that is potential at axis of a ring, ठीक है। एक्सिस ऑफ ring के ऊपर पोटेंशियल फाइंड आउट करना हमें, ये अपना एक टॉपिक और है छोटा सा, ठीक है। अब देखिए इसको फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या मानना पड़ेगा, एक ring मानना पड़ेगा, ठीक है। अब सपोज कीजिए यहाँ पे एग्जैक्टली ring का तो कोई शेप है नहीं, फिर भी नियर टू ring है, कुछ, कुछ सर्कल की तरह ही। सपोज कर लीजिए कि ये एक ring है, ठीक है, ये ring मान लिया हमने। अब इस ring के किसके ऊपर फाइंड आउट करना है, एक्सिस के ऊपर। अब सपोज कर लीजिए कि ये पॉइंट इसका सेंटर हो गया और इससे एक्सिस का पॉइंट ये है, that is the ring, और इस ring के सेंटर से उठा के एक्सिस का पॉइंट ये है जहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करना है, we have to find out. Suppose कीजिए कि ये आर डिस्टेंस है and the radius of the ring, इसको कुछ भी मान लीजिए, सपोज कीजिए कि that is the capital R, आपकी मर्जी कुछ भी मान लीजिए। ये पॉइंट पी है जहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करना, पोटेंशियल फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब क्या होता है कि ring के कारण पोटेंशियल कैसे फाइंड आउट करें, ये समस्या होगी। और पूरा ring चार्ज है, इस ring के ऊपर कुछ ना कुछ चार्ज लाई कर रहा है, पॉजिटिव चार्ज भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है उस बात से हमें। अब एक बात सोचिए, अगर हमें इसका पोटेंशियल फाइंड आउट करना है तो that is the potential formula is K into में क्यू डिवाइडेड बाय में डिस्टेंस, जो भी लेते हैं आर ले लिया, कुछ भी ले लिया जो डिस्टेंस बता रही है। बट फर्क यहाँ पे क्या है कि हमें इस पूरे ring का एक साथ नहीं निकाल सकते। क्यों? क्योंकि फिजिक्स में पूरी चीज का एक साथ निकालने की मनाही है। वो कहता है कि छोटे टुकड़े का निकालो और फिर उसका इंटीग्रेशन कर दो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ऐसे बोल रहा है वो, ठीक है। अगर हम इसके छोटे टुकड़े का निकाले देखिए, अब सपोज कीजिए मैं इसका एक छोटा सा टुकड़ा ले लेता हूं जिसका डी क्यू चार्ज और डिस्क की ds क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी। अब ये जो छोटा टुकड़ा है, ये टुकड़ा है जो, ये इस पी पॉइंट से कुछ डिस्टेंस के ऊपर होगा और दिस डिस्टेंस को हम क्या कहेंगे, दैट डिस्टेंस इज एक्स, ठीक है। तो इस छोटे टुकड़े के कारण उस पी पॉइंट के ऊपर जो पोटेंशियल आएगा that is V at P is equal to मैं के इंटू मैं D Q and distance between them is X. यही हुआ क्योंकि छोटा सा टुकड़ा था, उस टुकड़े के कारण जो आया वो क्या हो जाएगा, डी क्यू के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करना है, that is the value of X, X is equal to मैं that is R square plus small R square under the root. क्यों? क्योंकि इसमें और इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगा दे तो capital R square plus small R square that is the X. तो V at P is equal to मैं के इंटू में D Q divided by R square plus R square और होल के ऊपर क्या हो जाएगा, अंडर द रूट हो जाएगा। अब क्या करना है कि हमें इसका इंटीग्रेशन सोल्व करना है। अगर हम इसका इंटीग्रेशन सोल्व कर लेते हैं तो कंप्लीट इंटीग्रेशन से हमें क्या मिल जाएगा, कंप्लीट चार्ज के कारण मिल जाएगा। तो कीजिए integration solve by integration, integration that is V at P, integration करेंगे तो K into D Q divided by max, X की वैल्यू बाद में पुट कर लेंगे, K बाहर और डी क्यू का integration Q that is the R square plus R square under the root. तो potential at P point is equal to मैं K into मैं Q divided by R square plus R square under the root. तो ये किसके कारण हो जाएगा, potential at axis of a ring, ring के एक्सिस के ऊपर। इलेक्ट्रिक फील्ड तो थोड़ा अलग तरीके से सोल्व किया जाता था, ये सिंपल हो गया यहां पे, ठीक है, और इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। तो इतना था हमारे पास, ठीक है भाई। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करते हैं सिंपल सा पोटेंशियल और पोटेंशियल ड्यू टू dipole हमने फाइंड आउट कर दिया है, ठीक है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कुछ समझ नहीं आ रहा, तो आपके लिए कमेंट सेक्शन ओपन कर रखा है, वहां पे जाके दबादब मैसेज कीजिए, ठोक दीजिए मैसेज, और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए, क्योंकि लाइव आएंगे और लाइव में फिर आपको इससे भी ज्यादा बातें बनाते हैं। अब देखिए ये छोटा सा वीडियो है, क्योंकि मैं ज्यादा बड़ा भी नहीं बना सकता, आप कहोगे कि सर तो क्या पता कितने बड़े बड़े बनाते हैं। अगर प्रॉब्लम नहीं है तो उसके लिए भी कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो जी कितना बड़ा हो जाए, बस हमें नॉलेज चाहिए, हमें सिर्फ क्रैक करना है, आपकी बार सिलेक्शन चाहिए हमें, बस ऐसा। तो उसके अंदर क्या होता है कि लाइव आऊंगा तो मैं बताता कि डिस्क के कारण कैसे फाइंड आउट करते हैं पोटेंशियल। तो मैं बताता कोई एक बड़ा सा लाइन चार्ज ले लिया, सिलेंड्रिकल एक चार्ज मान लिया, एक, अ, कोई भी एक वायर मान लिया, उसके अंदर कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। डिस्क के कारण बता दिया, ring के कारण जैसे ये बताया अभी, ऐसे ही प्रकार कोई लाइन चार्ज के कारण बनाता तो और स्फीयर के कारण बताता, डिस्क, सब हल अलग-अलग चीज के लिए बताता, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट में। Thank you.